साथियों नमस्कार, मैं चैतन्य कुमार और jhrakhandiq में फिर से स्वागत करता हूं। हम लोग एक नए वीडियो के साथ, नए अपडेट के साथ हम लोग मिल रहे हैं, जो jharkhand कर्मचारी चयन आयोग से संबंधित यहाँ पे अपडेट आप लोग को देखने को मिल रहा है। जो आज ही के दिन में, आज ही के डेट सोलह ग्यारह दो हज़ार बाईस को जो CGL वैकेंसी के आधारित यहाँ पे सूचना निकाली गई है। jharkhand सामान्य स्नातक योग्यता आधारित जो संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा है दो हज़ार इक्कीस में जो वैकेंसी निकाली गई थी CGL की वैकेंसी, उससे संबंधित अपडेट है। क्या किन लोगों को यहाँ पे दोबारा मौका दिया गया है, वैसे अभ्यर्थी जो लोग CGL फॉर्म फिल किए थे उसमें कुछ त्रुटियाँ पाई गई थी, उन लोगों में से किन लोगों को सुधार के लिए यहाँ पे मौका मिल रहा है, आज हम लोग देखेंगे इस वीडियो के साथ में। और जो नए होंगे इस चैनल पे प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेंगे, क्योंकि इस तरह से पल पल का अपडेट आपको जल्द ही इस चैनल के माध्यम से आपको प्राप्त होती है। चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसे कि यहाँ पे सर जो jharkhand कर्मचारी चयन आयोग का विज्ञापन संख्या जीरो पाँच दो हज़ार इक्कीस, जो दो हज़ार इक्कीस में वैकेंसी निकाली गई थी, CGL की वैकेंसी की बात को लेकर के है। ये वैकेंसी में ऑनलाइन समय सीमा समाप्त हो चुकी थी। उसके बाद जो वैध कैंडिडेट थे उसकी भी कुछ सूची जारी कर दी गई थी और इसमें अप्रोक्स साढ़े तीन लाख कैंडिडेट जो है इसमें फिल किए हुए थे, जिसमें से लगभग पैंतालीस हज़ार कैंडिडेट को जो कैंडिडेट है उसका रिजेक्शन लिस्ट जारी कर दिया गया था। उसमें क्यों उसके बाद जो है कुछ कैंडिडेट ऐसे थे जो फ़ोटो सिग्नेचर वगैरह अपलोड नहीं कर पाए थे, उन लोगों के लिए यहाँ पे दोबारा मौका दिया गया है और वो चाहे तो अपनी जो अभ्यर्थी का सदस्यता है वो फिर से प्राप्त कर सकता है। वो अपना फ़ोटो और सिग्नेचर पुनः अपलोड करके जो वेबसाइट में, जो आयोग का वेबसाइट है उस माध्यम से अपलोड करके और फिर से अपनी योग्यता को साबित कर सकते हैं फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करके। उसका जो समय सीमा रखा गया है अठारह ग्यारह दो हज़ार बाईस से लेकर के दो बारह दो हज़ार बाईस के मध्यरात्रि तक आप फ़ोटो और सिग्नेचर को अपलोड कर पाएंगे। जो अठारह तारीख को आपको जो ऑफिशियल साइट है, आयोग का जो ऑफिशियल साइट है W W W dot J S S C dot N I C dot in पर जो लिंक है वो ऑन हो जाएगा, एक्टिव हो जाएगा अठारह ग्यारह को। उसके बाद बात करें कि ये कैसे हम लोग लॉगिन कर पाएंगे, तो आप जो पासवर्ड आपका ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर उस वक्त रजिस्ट्रेशन करते वक्त आप जो डाले होंगे उसकी मौजूदगी में आप में उसमें आप लॉगिन आईडी पे जाएंगे, लॉगिन पे क्लिक करेंगे, वहाँ पे जो रिक्वायरमेंट होगी वो फिल करने के बाद आपका ओटीपी जाएगा, वो ओटीपी के माध्यम से आप लॉगिन कर सकते हैं। आप चाहे तो नए पासवर्ड को सुनिश्चित कर सकते हैं, नए पासवर्ड को बना सकते हैं। नए पासवर्ड के करने के बाद आप फिर से लॉगिन करेंगे और उसके पश्चात आप जो स्कैन किया हुआ फ़ोटो है, स्कैन किया हुआ जो सिग्नेचर है वो आप अपलोड कर देंगे और फाइनल सबमिट आप कर देंगे। फाइनल सबमिट करने के बाद आपका जो आवेदन पत्र है वो फिर स्वीकार किया जाएगा। और यदि कैंडिडेट अब भी ये मौका को गंवा देते हैं तो उन्हें CGL की वैकेंसी से दूर हो जानी होगी, वो CGL की फॉर्म को योग्य नहीं माने जाएंगे और उनकी फिर से रिजेक्शन लिस्ट यहाँ पे जारी किया जाएगा। ठीक है, अब जो दो तारीख के बाद एक फिर से लिस्ट जारी किया जाएगा जिसमें से कुछ कैंडिडेट की यहाँ पे रिजेक्शन लिस्ट फिर से देखने को मिलेगा। अभी भी जो भी पैंतालीस हज़ार समथिंग कैंडिडेट का रिजेक्शन किया गया था उन लोगों को एक ऐसा मौका दिया गया है। आप फिर से चाहे तो अपनी सदस्यता आयोग में साबित कर सकते हैं, मतलब फ़ोटो और सिग्नेचर अपलोड करके आप फिर से इसके योग्य बन सकते हैं। और इसके बाद भी आप यदि नहीं करते हैं तो आपकी जो योग्यता है वो समाप्त की जाएगी, समाप्त की जाएगी, मतलब आपकी आवेदन जो है स्वीकार नहीं की जाएगी, इस पर किसी तरह से कोई भी विचार नहीं किया जाएगा। उम्मीद है आप सब इस अपडेट को समझ पाए होंगे। और जो लोग इस वीडियो पे नए होंगे, इस चैनल पे नए होंगे, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेंगे, क्योंकि इस तरह का पल पल अपडेट आपको हर एक अपडेट को पहले हम नोटिस कर पाते हैं। दूसरी बात बात करें कि CGL को लेकर के खोरठा से संबंधित हमारे वीडियो में प्ले जो चैनल का प्लेलिस्ट है वहाँ पे खोरठा का ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस भी और कुछ सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस भी जो है वहाँ पे को बताया गया है, आप इससे भी अपडेट प्राप्त कर पाएंगे। कंटिन्यू रहने के लिए इस चैनल पे धन्यवाद।